हेलो स्टूडेंट, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel rpsc adda पर। और rajasthan budget आ चुका है और ये बजट क्यों है आप सभी के लिए खास, विद्यार्थियों के लिए क्यों है खास। बाकी तो बजट में जो भी घोषणाएं हैं वो आप कहीं ना कहीं पढ़ चुके होंगे, लेकिन क्यों विद्यार्थियों के लिए ये बजट खास है इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। और केवल दो चीजें हैं जो हमारे बहुत ज्यादा काम की होने वाली है, आइए चर्चा करते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले इस बार जो मुख्य उप मुख्यमंत्री थी, हमेशा जो वित्त मंत्री हैं उन्हीं के पास में जो है वो वित्त विभाग रहता है, वही वित्त मंत्री भी होते हैं। लेकिन इस बार पहली बार राजस्थान में ऐसा हुआ है कि उप मुख्यमंत्री जो है उन्होंने बजट जो है वो पेश किया है। और बजट में सबसे खास हमारे लिए ये है कि एक साल में सत्तर हजार पदों पर भर्तियां अलग-अलग विभागों में होने वाली है। तो राजस्थान के वो हर एक विद्यार्थी जिन्होंने अभी-अभी सरकारी नौकरी की तैयारी शुरू करी है या एक दो साल हो चुके हैं, जिनको लग रहा था कि ये पहला साल है, चुनावी चुनाव हो चुके हैं, अब सरकार को कोई गरज नहीं है और अब सरकार किसी भी प्रकार की वैकेंसी नहीं लेकर आएगी, तो आप गलत सोच रहे थे। सेवेंटी थाउजेंड पदों पर भर्तियां सरकारी विभागों में होने वाली है। तो लग जाइए, जुट जाइए, इस दो हज़ार चौबीस में आपको सरकारी नौकरी हासिल करनी ही है। ये सपना, ये ध्येय, ये लक्ष्य आपका होना चाहिए और उसी के हिसाब से आप तैयारी करना शुरू कर दीजिए। दूसरी जो बड़ी घोषणा हुई थी, जो हम सभी विद्यार्थी चाहते थे, आ, इस बजट को लेकर कि सर कहीं ना कहीं जो आरपीएससी के द्वारा कैलेंडर जारी होता है वो कैलेंडर जारी हो जाए, जैसा यूपीएससी की तर्ज पे होता है। तो यूपीएससी की तर्ज पर अब आरपीएससी भी एक कैलेंडर जारी करेगा। बस हम यही एक्सपेक्टेशन रखेंगे कि जो कैलेंडर आ रहा है वो कैलेंडर में जो भी अनाउंसमेंट हो रही है, जो भी डेट दे रखी है या जो भी घोषणा हो रही है वो पूरी तरीके से पूरी हो जाए। तो क्या है घोषणा, आइए बात करते हैं। भजनलाल सरकार का लेखानुदान वित्त मंत्री दिया कुमारी पेश कर रही है लेखानुदान। प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आरपीएससी में आरएसएसएमबी वार्षिक भर्ती परीक्षा कैलेंडर जो है वो जारी करेगा, ताकि आपको पूरे साल ये पता चल जाएगा कि कौन-कौन सी वैकेंसी आने वाली है। तो गाइज आप सभी तैयार रहिए, एक पॉजिटिव न्यूज के साथ में ये बजट जो है वो आया है। और इस तरह की कोई भी अपडेट अगर आपको चाहिए या कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं और कहां-कहां कौन-कौन से स्टेट में कौन-कौन सी वैकेंसी आने वाली है, सभी अपडेट, नोट्स, एमसीक्यूज सभी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर रेगुलर बेसिस पर मिल जाते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है वो जरूर जुड़ जाइएगा। तो फिलहाल के लिए सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।